आज हम High Protein टिक्की बनाने जा रहे हैं। ये टिक्की रिच इन फाइबर और प्रोटीन है, जो आप गिल्ट फ्री होके ब्रेकफास्ट या स्नैक में कभी भी बना सकते हैं। इसके लिए हमने मूंग को रात को भिगो दिया था और उसे एक कपड़े में बांध के हमने उसके sprouts निकाल लिए हैं। अब इन sprouts को एक मिक्सिंग जार में डालेंगे। उसके साथ ही उसमें थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और हरी मिर्च डाल के उसको हम बारीक ग्राइंड कर लेंगे। प्रोटीन डाइट फॉलो करने वालों के लिए ये रेसिपी बहुत अच्छी है। देखिए, sprouts हमारे ग्राइंड हो गए हैं। अब हम एक पनीर का टुकड़ा लेंगे और उसको ग्रेटर से हम ग्रेट कर लेंगे। अब इस ग्रेटेड पनीर के अंदर हम sprouts जो हमने पीसा था वो भी मिक्स कर देंगे। इसके साथ ही उसमें हम ग्रीन कोरिएंडर, थोड़ा सा पेपर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये टिक्कियाँ न्यूट्रिशन से भरपूर और बहुत ही टेस्टी होती है, जो बच्चे और बड़े सबको बहुत पसंद आती है। अब हम इस मिक्सचर के छोटी-छोटी गोल टिक्कियाँ बना लेंगे। sprouts एक लो Calories और हाई फाइबर फूड है, जो हमें अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए। देखिए, हमने इसकी सारी टिक्की बना ली है। अब एक पैन में हम थोड़ा सा ऑयल डाल के उस पर ये सारी टिक्की डाल देंगे और इनको हम उलट-पुलट करके दोनों तरफ से अच्छा सा ब्राउन सेक लेंगे। अगर आपको इसे फुल मील बनाना हो तो आप इसे टोस्ट और बर्गर के ऊपर रख के भी खा सकते हैं। देखिए, हमारी टिक्की एक तरफ से सिक गई है। अब हम पलट के दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे और देखिए क्या अच्छी गोल्डन ब्राउन टिक्की हमारी बन चुकी है। जब कभी चाट खाने का मन हो ना फ्रेंड्स, तो आप इसी टिक्की के ऊपर दही और खट्टी मीठी चटनी डाल के अपनी चाट की तलब को भी पूरी कर सकते हैं। ये डिलीशियस और न्यूट्रिटिव दोनों है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे। सो गिल्ट फ्री होके खाइए एक High Protein डिश।